हर साल एक अप्रैल को कुछ नए कानून लागू होते हैं। उस साल भी हुआ था। फिर क्या हुआ? सुनते हैं MANTO की कहानी, नया कानून। मंगू कोचवान अपने अड्डे में बहुत अक्लमंद आदमी समझा जाता था। उसकी शिक्षा शून्य के बराबर थी और उसने कभी स्कूल का मुंह नहीं देखा था। इसके बावजूद उसे दुनिया भर की बातों का पता रहता था। अड्डे के सारे कोचवानों को जब जानने की इच्छा होती कि दुनिया में क्या हो रहा है, तो उस्ताद मंगू की विस्तृत जानकारी का फायदा उठाने उसके पास जाते थे। जब उस्ताद मंगू ने अपनी एक सवारी से स्पेन में जंग छिड़ जाने की अफवाह सुनी तो उसने गामा चौधरी के चौड़े कंधे पर थपकी देकर ज्ञानियों के से अंदाज में कहा, देख लेना चौधरी, थोड़े ही दिनों में स्पेन के अंदर जंग छिड़ जाएगी। और जब गामा चौधरी ने उससे यह पूछा कि यह स्पेन कहां पर है, तो उस्ताद मंगू ने बड़ी गंभीरता से जवाब दिया, विलायत में। स्पेन में जंग छिड़ी और जब हर आदमी को इसका पता चल गया तो स्टेशन के अड्डे में जितने कोचवान घेरा बनाए हुक्का पी रहे थे, मन ही मन उस्ताद मंगू की महानता भी स्वीकार कर रहे थे। उस रोज जब वो अड्डे पर आया तो उसका चेहरा तमतमाया हुआ था। हिंदू मुस्लिम दंगे पर उस्ताद मंगू ने बड़े विचारकों के अंदाज में कहा, यह किसी पीर की बद्दुआ का नतीजा है। मैंने बड़ों से सुना है कि अकबर बादशाह ने किसी दरवेश का दिल दुखाया था और उस दरवेश ने बद्दुआ दी थी, जा, तेरे हिंदुस्तान में हमेशा फसाद होते रहेंगे। और देख लो, जब से अकबर बादशाह का राज खत्म हुआ है, हिंदुस्तान में फसाद पर फसाद होते रहते हैं। फिर ठंडी सांस भरकर फिर उसने अपनी बात कहनी शुरू की, ये कांग्रेसी हिंदुस्तान को आजाद कराना चाहते हैं। मैं कहता हूं, अगर ये लोग हजार साल भी सर पटकते रहें तो कुछ ना होगा। बड़ी से बड़ी बात यह होगी कि अंग्रेज चला जाएगा और कोई इटली वाला आ जाएगा, या वो रूस वाला जिसके बारे में सुना है कि बड़ा तगड़ा आदमी है। लेकिन हिंदुस्तान हमेशा गुलाम रहेगा। उस्ताद मंगू को अंग्रेजों से बड़ी नफरत थी। इस नफरत का कारण वो बताता था कि वे उसके हिंदुस्तान पर अपना सिक्का चलाते हैं और तरह तरह के जुल्म ढाते हैं। मगर उसकी नफरत की सबसे बड़ी वजह थी छावनी के गोरे उसे बहुत सताया करते थे। जब किसी शराबी गोरे से उसका झगड़ा हो जाता तो सारा दिन उसकी तबीयत नाखुश रहती और वो शाम को अड्डे में आकर उस गोरे को जी भरकर खरी खोटी सुनाता।
और एक दिन जब उस्ताद मंगू ने कचहरी से अपने तांगे पर दो सवारियां ला दी और उनकी बातों से पता चला कि हिंदुस्तान में Naya Qanoon लागू होने वाला है, तो उसकी खुशी का ठिकाना न रहा। दो मारवाड़ी जो कचहरी में अपने दीवानी के मुकदमे के सिलसिले में आए थे, वापस घर जाते हुए नए क़ानून यानी INDIA एक्ट के बारे में बातें कर रहे थे। सुना है पहली अप्रैल से हिंदुस्तान में Naya Qanoon चलेगा, क्या हर चीज बदल जाएगी? हर चीज तो नहीं बदलेगी, मगर कहते हैं कि बहुत कुछ बदल जाएगा और हिंदुस्तानियों को आजादी मिल जाएगी। क्या ब्याज के बारे में भी कोई Naya Qanoon पास होगा? ये पूछने की बात है, कल किसी वकील से पूछेंगे। शाम को जब उस्ताद मंगू अड्डे पर लौटा और वहां उसे अपना कोई जाना पहचाना न मिला तो उसके सीने में तूफान उठ खड़ा हुआ। आज वो एक बड़ी खबर अपने दोस्तों को सुनाने वाला था और उस खबर को अंदर से बाहर निकालने के लिए बहुत बेचैन हो रहा था। उसके दिमाग में बड़े अच्छे अच्छे विचार आ रहे थे। वो पहली अप्रैल से हिंदुस्तान में लागू होने वाले नए क़ानून के बारे में सोचता कि इन गोरों सफेद चूहों की थुथनियां नए क़ानून के आते ही बिलों में हमेशा हमेशा के लिए गायब हो जाएंगी। जब नत्थू गंजा अड्डे में दाखिल हुआ तो उस्ताद मंगू तपाक से बढ़कर उससे मिला और उसका हाथ अपने हाथ में लेकर ऊंची आवाज में कहने लगा, ऐसी खबर सुनाऊं कि तेरा जी खुश हो जाए, तेरी इस गंजी खोपड़ी पर बाल उगाएं। और ये कहकर मंगू ने बड़े मजे लेकर नए क़ानून के बारे में अपने दोस्त को बताना शुरू किया। तू देखता रह क्या होता है, ये रूस वाला बादशाह कुछ न कुछ जरूर करके रहेगा। एक दिन उसके तांगे में बैठे दो बैरिस्टर नए विधान की कड़ी आलोचना कर रहे थे और वो खामोशी से उनकी बातें सुन रहा था। उनमें एक कह रहा था, नए क़ानून का दूसरा हिस्सा फेडरेशन है जो मेरी समझ में अभी तक नहीं आया। ऐसा फेडरेशन दुनिया की तारीख में आज तक न सुना न देखा गया। सियासी नजरिए से भी यह फेडरेशन बिल्कुल गलत है, बल्कि यूं कहना चाहिए कि यह फेडरेशन है ही नहीं। उन बैरिस्टरों के बीच जो बातचीत हुई, क्योंकि उसमें ज्यादातर शब्द अंग्रेजी के थे, इसलिए उस्ताद मंगू सिर्फ ऊपरी जुमलों को ही किसी तरह समझ पाया और सोचा ये लोग हिंदुस्तान में नए क़ानून के आने को बुरा समझते हैं और नहीं चाहते हैं कि इनका वतन आजाद हो। इस ख्याल में उसने कई बार उन दोनों बैरिस्टरों को हिकारत भरी नजरों से देख मन ही मन कहा, टोड़ी बच्चे।
जब कभी वो किसी को दबी जुबान में टोडी बच्चा कहता तो दिल में यह महसूस कर बहुत खुश होता कि उसने इस नाम का सही जगह इस्तेमाल किया है, और यह भी कि उसमें शरीफ आदमी और टोडी बच्चे में फर्क करने की योग्यता है। आखिर मार्च के 31 दिन खत्म हो गए और अप्रैल के शुरू होने में रात के चंद खामोश घंटे बाकी रह गए। मौसम आम दिनों की बनिस्बत ठंडा था और हवा में ताजगी थी। पहली अप्रैल को सुबह सवेरे मंगू उस्ताद उठा, अस्तबल में जाकर तांगे में घोड़े को जोता और निकल गया। उसकी तबीयत आज असाधारण रूप से प्रसन्न थी। वो आज नया कानून देखने वाला था। उसने सुबह के सर्द धुंधलके में कई तंग और खुले बाजारों का चक्कर लगाया, मगर उसे हर चीज पुरानी नजर आई, आसमान की तरह पुरानी। उसकी निगाहें आज खास तौर पर नया रंग देखना चाहती थीं, पर सिवाय उस कलगी के जो रंग बिरंगे परों से बनी थी और उसके घोड़े के सिर पर जमी थी, बाकी सब चीजें पुरानी थीं। यह नई कलगी उसने नए कानून की खुशी में 31 मार्च को चौधरी खुदा बख्श से साढ़े चौदह आने में खरीदी थी। अभी बहुत सवेरा है, दुकानें भी तो सबकी सब बंद हैं। इस ख्याल ने उसे सुकून दी। अनारकली से निकलकर वो मॉल रोड पर अपना तांगा धीरे धीरे चला रहा था कि मोटर की दुकान के पास उसे छावनी की एक सवारी मिल गई। किराया तय करने के बाद उसने मन में सोचा, चलो ये भी अच्छा हुआ, शायद छावनी से ही नए कानून का कुछ पता चल जाए। छावनी पहुंचकर उस्ताद मंगू ने सवारी को मंजिल पर उतारा और पिछली सीट के गद्दे पर बैठ गया। वो नए कानून के आने पर म्यूनिसिपैलिटी कमेटी से तांगों के नंबर मिलने के तरीके पर गौर कर रहा था कि उसे ऐसा लगा जैसे किसी सवारी ने उसे बुलाया है। पीछे पलटकर देखने पर उसे सड़क के पार दूर बिजली के खंभे के पास एक गोरा खड़ा नजर आया, जो उसे हाथ के इशारे से बुला रहा था। जैसा कहा जा चुका है, उस्ताद मंगू को गोरों से बेहद नफरत थी। जब उसने अपनी नई सवारी को गोरे के रूप में देखा तो उसके मन में नफरत के भाव जाग उठे। पहले तो जी में आया कि बिल्कुल ध्यान न दे, पर बाद में ख्याल आया कि इनके पैसे छोड़ना भी बेवकूफी है। कलगी पर जो साढ़े चौदह आने खर्च कर दिए, इनकी जेब से ही वसूल करने चाहिए।
खाली सड़क पर बड़ी सफ़ाई से तांगा मोड़ पलक झपकते वो बिजली के खंभे के पास पहुँच गया। घोड़े की लगाम खींच पिछली सीट पर बैठे बैठे गोरे से पूछा, साहब बहादुर, कहाँ जाना माँगता है? इस सवाल में गजब का व्यंग्य था। साहब बहादुर कहते समय उसका ऊपर का मूछों भरा होठ नीचे की ओर खिंच गया और पास ही गाल के इस तरफ़ जो मध्यम सी लकीर नाक के नथुने से ठोड़ी के ऊपरी सिरे तक चली जा रही थी, एक कपकपी के साथ गहरी हो गई, जैसे किसी ने नोकीले चाकू से शीशम की सांवली लकड़ी में धार डाल दी हो। जब गोरे ने, जो बिजली के खंभे की ओट में हवा का रुख बचाकर सिगरेट सुलगा रहा था, मुड़कर तांगे के पायदान की तरफ़ कदम बढ़ाया तो अचानक उस्ताद मंगू से उसकी निगाहें चार हुईं और ऐसा लगा कि एक साथ आमने सामने की बंदूकों से गोलियाँ निकली और आपस में टकरा गईं। गोरे ने सिगरेट का धुआँ निकलते हुए कहा, जाना माँगता या फिर गड़बड़ करेगा? वही है। ये शब्द उस्ताद मंगू के दिमाग में पैदा हुए और उसकी चौड़ी छाती के अंदर नाचने लगे। वही है। उसने ये शब्द अपने मुँह के अंदर दोहराए और उसे पूरा यकीन हो गया कि ये गोरा जो उसके सामने खड़ा था वही है जिसने पिछले बरस उसके साथ झड़प की थी और उस खामखाह के झड़प में जिसकी वजह गोरे के दिमाग में चढ़ी हुई शराब थी, उसे लाचार होकर बहुत सी बातें सहनी पड़ी थी। उस्ताद मंगू ने पिछले बरस की लड़ाई और पहली अप्रैल के नए कानून पर गौर करते हुए कहा, गोरे से पूछा, कहाँ जाना माँगता है? उस्ताद मंगू के लहजे में चाबुक जैसी तेज़ी थी। गोरे ने जवाब दिया, हीरा मंडी, किराया पाँच रुपए होगा। उस्ताद मंगू की मूछें थरथराईं। ये सुनकर गोरा हैरान हो गया। वो चिल्ला उठा, पाँच रुपए? क्या तुम? हाँ हाँ पाँच रुपए। ये कहते हुए उस्ताद मंगू के बालों भरे दाहिने हाथ ने भींचकर एक भारी खूंसे का रूप ले लिया। क्यों? चलते हो या बेकार बातें बनाओगे? उस्ताद मंगू का लहजा और भी सख्त हो गया।
गोरा पिछले वर्ष की घटना का ख्याल कर उस्ताद मंगू के सीने की चौड़ाई नजरअंदाज कर चुका था। सोच रहा था, इसकी खोपड़ी फिर खुजला रही है। इस ख्याल से उसने अपनी छड़ी से उस्ताद मंगू को तांगे से नीचे उतरने का इशारा किया। बेंत की पालिश की हुई पतली सी छड़ी उस्ताद मंगू की मोटी रान के साथ दो तीन बार छू गई। फिर क्या था, उसका घूंसा ऊपर उठा और पलक झपकते गोरे की ठोड़ी के नीचे जम गया। धक्का देकर उसने गोरे को परे हटाया और नीचे उतरकर उसे धड़ाधड़ पीटना शुरू कर दिया। गोरा हक्का बक्का रह गया और उसे उस्ताद मंगू के वजनी घूसों से बचने की उसने जमकर कोशिश की। जब देखा कि उस्ताद मंगू की हालत पागलों जैसी हो गई है तो जोर जोर से चिल्लाना शुरू किया। उस चीख पुकार से उस्ताद मंगू की बाहों का काम और तेज हो गया। वो गोरे को जी भर के पीट रहा था और साथ साथ यह भी कहता, पहली अप्रैल को भी वही अकड़ दूं, अब हमारा राज है बच्चा। लोग जमा हो गए और पुलिस के दो सिपाहियों ने बमुश्किल गोरे को उस्ताद मंगू की पकड़ से छुड़ाया। उस्ताद मंगू उन दो सिपाहियों के बीच खड़ा था और मुस्कुराते हुए भीड़ की तरफ देखकर उस्ताद मंगू हाफती हुई आवाज में कह रहा था, वो दिन गुजर गए, अब Naya Qanoon है मियां, Naya Qanoon. और बेचारा गोरा अपने बिगड़े हुए चेहरे के साथ बेवकूफों की तरह कभी उस्ताद मंगू की तरफ देखता तो कभी भीड़ की तरफ। उस्ताद मंगू को पुलिस के सिपाही थाने में ले गए। रास्ते में और थाने के अंदर कमरे में वो Naya Qanoon Naya Qanoon चिल्लाता रहा, पर किसी ने उसकी एक न सुनी। Naya Qanoon Naya Qanoon क्या बक रहा है, कानून वही पुराना है। और उसे हवालात में बंद कर दिया गया। MANTO के कुछ और AFSANE सुनना चाहते हैं तो LIKE कीजिए, SUBSCRIBE कीजिए, SHARE कीजिए, बेल बजाइए इस चैनल का और इंतजार कीजिए अगले नोटिफिकेशन का। MANTO की एक और KAHANI मेरी जुबानी।